क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा था, आठ सी एम लंबा एक रेखाखंड ए बी खींचिए। ए को केंद्र मानकर चार सी एम त्रिज्या का एक वृत्त तथा बी को केंद्र मानकर तीन सी एम त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए। प्रत्येक वृत्त एक दूसरे को वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखा की रचना कीजिए। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आठ सी एम इधर छोड़ के खींचना, इधर भी छोड़ के, ताकि फिर आठ सी एम को ऊपर चार सी एम के बना सके वृत्त। तो पहले आठ सी एम के एक की करेंगे, रेखा खंड कर रहा था तो आठ सी एम खींच दिए यहाँ से यहाँ, हो नहीं गया। उसके बाद फिर कर रहा था, नाम दे दीजिए ए बी, इधर नाम दे दिए ए, इधर हो गया बी। अब कह रहा था ए को केंद्र मानकर चार सी एम, ए को केंद्र मानकर चार सी एम हो गया। अब ए को केंद्र मानिए और चार सी एम के वृत्त खींच दीजिए, खींचा गया। फिर कह रहा था तीन सेमी के, बी को केंद्र मानकर तीन सेमी के, तो तीन सी एम यहाँ हुआ ने। अब इसको केंद्र मानेंगे और इधर खींच देंगे, इधर ही खींचा गया ने, खींचा गया। अब क्या करेंगे, पहले इसको रेखा समद्विभाजित करेंगे, तो आधा से अधिक ले लिए, हो गया। इधर काटेंगे और इधर काटेंगे, कट गया। उसके बाद फिर इधर से इधर कटा और इधर कट गया, हो गया। अब यहाँ से देखिए रेखा समद्विभाजित हुआ ना, इसका नाम की दे दिए एम। अब यहाँ से की करेंगे, इसको नाप लेंगे, एक वृत्त खींच देंगे, यहाँ से नापा गया। अब इसको एक वृत्त खींच दीजिए इस तरह से, खींचा गया एक वृत्त। अब कह रहा था इसके केंद्र से इस पर स्पर्श रेखा खींचे ले, इसके केंद्र से इस पर स्पर्श रेखा खींचे ले, तो एक बिंदु यहाँ हुआ, एक बिंदु यहाँ, एक बिंदु यहाँ हुआ, एक बिंदु यहाँ हो गया ने। इसका नाम दे दीजिए पी क्यू आर एस हो गया। अब इसका केंद्र पर ऐसे मिला दीजिए इधर से, हो गया। इसको मिला दीजिए इधर से, अब इसको मिला दीजिए ई बिंदु से इधर, अब इसको मिला दीजिए इधर, हो गया। अब यहाँ रचना के चरण लिखेंगे। चरण देखिए रचना में क्या किए, ए बी आठ सी एम का रेखा खंड खींचे यहाँ से यहाँ, ठीक। ए को केंद्र मानकर, ए को केंद्र मानकर को सेमी चार सी एम त्रिज्या का एक वृत्त खींचे। फिर बी को केंद्र मानकर तीन सेमी त्रिज्या का एक वृत्त खींचे। फिर ए बी रेखा खंड जो था इसको की किए, समद्विभाजित किए। तो समद्विभाजित किए तो कौन बिंदु पर किया प्रतिच्छेद, तो एम बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं। फिर ए एम त्रिज्या लेकर यहाँ से यहाँ त्रिज्या लेकर एक वृत्त खींचा, जो कहाँ कहाँ काटा, पी क्यू आर एस पर काटा। फिर पी बी तथा क्यू बी को मिलाया, पी बी और क्यू बी को मिलाया। फिर की किए कि ए एस, ए एस तथा आर ए को मिलाया, अतः इतना स्पर्श रेखा हो गया।